बहुत बहुत स्वागत है दर्शकों। कभी कभी कुछ छोटी छोटी चीज़ें भी जो है बिल्कुल आकर्षित कर जाती है। अचानक लगता है कि ये कोई बहुत बड़ी चीज़ है, दिखने में छोटी है लेकिन बहुत बड़ी है। वैसे ही कुछ सोशल मीडिया पर वायरल ये छोटा सा पॉम्पलेट दिखने में छोटा ज़रूर है, लेकिन जिसने भी इसको छापा है निश्चित ही उसका दिल बहुत बड़ा है। मराठी भाषा में छपे इस पॉम्पलेट में सड़क किनारे बैठे एक छोटे से मैकेनिक का उन बड़े-बड़े लोगों के लिए ये एक ऐसा संदेश है जो अपनी बड़ी-बड़ी गाड़ियों में 1 जनवरी को भीमा कोरेगांव जाते हैं। अपना नंबर और नाम छापते हुए वाघमारे और विष्णु पोटे वाले मिस्त्री ने लिखा है कि शौर्य दिवस की मान वंदना के लिए अगर आप भीमा कोरेगांव जा रहे हैं और जाते या लौटते समय आपकी गाड़ी जो बड़ी बड़ी फोर व्हीलर है अगर खराब हो जाए तो हमसे संपर्क करें, हम आपकी गाड़ियों को जो रिपेयरिंग है उसकी रिपेयरिंग फ्री में कर देंगे। अगर आपकी छोटी गाड़ी भी यानी कि टू व्हीलर भी अगर बंद हो जाए तो नवनाथ मिस्त्री से संपर्क करके आप इसको सुधरवा सकते हैं। बहुत बड़ी बात है दर्शकों, भीम सैनिकों के लिए ये सेवा मुफ्त रहेगी। इस संदेश के साथ पॉम्पलेट में नमो बुद्धाय और जय भीम भी लिखा है। कमाल है और सलाम है। वाकई जाहिर है इन गाड़ियों को सुधारने वाले ये मिस्त्री मैकेनिक कोई बड़ा शोरूम चलाने वाले धन्ना सेठ नहीं है, ना ही इनके कोई ये कोई बड़े-बड़े अधिकारी हैं जिनके पास इफरात काला धन हो जिसको सफेद करने की मंशा से ये समाज सेवा का कोई ढोंग कर रहे होंगे। आजकल जहां धनाढ्य लोग समाज सेवा या आंबेडकरी आंदोलन के नाम पर अपने समाज के भावुक लोगों से और ज़्यादा पैसा कमाने या वसूली करने के नए-नए तिकड़म भिड़ाते रहते हैं ना, वैस वहीं पर ऐसे भी लोग हैं जो धन कुबेर नहीं है, ना ही कोई बड़े नेता है और ना ही कोई बड़े अधिकारी हैं, फिर भी दिल इतना बड़ा है, इतना दिल बड़ा रखते हैं कि बिना किसी स्वार्थ के अपनी सेवा देकर आंबेडकरी आंदोलन यानी इस मिशन को जिंदा रखे हुए हैं। भीमा कोरेगांव का शौर्य सिर्फ इसलिए याद किया जाता है कि महार जाति के बलिष्ठ सैनिकों ने अपने बल पर अपने से कई गुना ज्यादा पेशवा सैनिकों को धूल चटा दी थी। ये लोग सेठ साहूकार या राज व्यवस्था के अधिकारी लोग नहीं थे, बल्कि ये लोग कामगार वर्ग के लोग थे। इनके पास धन नहीं था, लेकिन हृदय इतना विशाल था, दिल इतना बड़ा था कि उस रण में अपनी शारीरिक क्षमता के अलावा कौम की खातिर उनकी निष्ठा और निस्वार्थ समर्पण की वो हिम्मत थी। बाबा साहब भी इसी निष्ठा निस्वार्थता के कायल थे और, और यही कारण था कि 1 जनवरी को वो हर साल वहां जाते थे और वहां पर मान वंदना उन्होंने जाकर दी थी।
उसके बाद देश के बहुत सारे लोग हर साल आम जनता, जो आंबेडकरी बहुजन जनता है, वो वहाँ पहुंचकर मान देना, मान वंदना करती है, हर साल जाती है। एक तरफ जहाँ बाबा साहब का नाम ले लेकर तथाकथित जो बड़े नेता हैं या अधिकारी हैं, इन्होंने अपने और अपनी अवैध ब्राह्मण बीवी या उसके रिश्तेदार के घरों को पैसों से भर दिया है, वहीं ऐसे छोटे-छोटे लोग भी हैं जो कहने को गरीब हैं लेकिन दिल से अमीर हैं। हर साल दीक्षा भूमि, चैत्य भूमि, महाड़, महू या भीमा कोरेगांव पहुंचने वाली ये वही जनता है जो बाबा साहब की शिक्षा उद्देश्यों का पालन करने में जान और माल की बाजी लगा देती है। जिनके पास खोने को कुछ नहीं होता, उन्हीं लोगों ने आंदोलनों के लिए निस्वार्थ समर्पित होकर निष्ठावान काम करने की इन्हीं लोगों में हिम्मत होती है। दर्शकों, आपके क्या विचार है, आप भी बताएं। बहुत बहुत धन्यवाद।